जय हिंद, welcome to Vijaypath education Palampur. आप सभी का Vijaypath Education में हार्दिक स्वागत है। सो, आज हमारी Reasoning की प्रैक्टिस की फर्स्ट क्लास रहेगी हिमाचल पुलिस एग्जाम के लिए। स्पेशली आपके लिए सेशन लगाया जाएगा। इस Reasoning की क्लास में हम डेली प्रैक्टिस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। लगभग 10 से 15 क्वेश्चन हमारे रहेंगे और स्पेशली हिमाचल पुलिस एग्जाम को मद्देनजर रखते हुए ये आपकी क्लास जो है वो आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी Vijaypath Education के द्वारा। इस क्लास में आपको 10 क्वेश्चन बिल्कुल नॉर्मल चैप्टर के आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन उसके बाद 5 क्वेश्चन आपको डीआई, पजल, सिटिंग अरेंजमेंट या फिर वेन डायग्राम, मतलब कि एक ऐसा क्वेश्चन जिसको आप सॉल्व करके उसके 5 क्वेश्चन को आप आंसर जो है वो कर सकते हैं। जैसे आपके पास एक पाई चार्ट दिया गया है, वहाँ से आपने आपको डाटा वहाँ पे दिया गया है और आपने वहाँ से 5 क्वेश्चंस को, उसके 5 क्वेश्चंस को जो है वो सॉल्व करना है। तो कुछ उस तरीके के क्वेश्चन हम जिसमें पजल आपके पेपर में पूछी जाती है, उन क्वेश्चंस को हम आज सॉल्व करेंगे और आज हमारी फर्स्ट क्लास रहेगी। सो आई होप कि आपका काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स इस क्लास के लिए रहे। स्पेशली हिमाचल पुलिस एग्जाम जो आपका 2024 अभी होना है, उसके लिए उसके लिए जो है ये स्पेशली क्लास जो है वो आपकी रहेगी। सो Reasoning की हमारी ये क्लास है। सो, जल्दी से आप हमारे साथ जुड़ जाएँ। हिमाचल पुलिस एग्जाम जो 2024 का एग्जाम है वो आप सभी जानते हैं काफ़ी टफ लेवल का एग्जाम जो है वो होने वाला है। हिमाचल गवर्नमेंट ने अभी जो भी अभी गाइडलाइन दी है, चाहे वो पीजीटी के एग्जाम की हो या फिर जो हिमाचल पुलिस का नया क्राइटेरिया जो बनाया है भर्ती के लिए, चाहे वो हो या फिर जो भी अपकमिंग एग्जाम है राज्य चयन आयोग जो लेगा, HPPSC जो लेगा, उसमें कहीं ना कहीं पे जो है वो अब कंपटीशन जो है वो हार्ड रहने वाला है। तो नौकरी का सवाल है, उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी। सो Reasoning का सेशन जो है वो आज हम शुरू करने जा रहे हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट के ऊपर जा सकते हैं, इस नंबर के ऊपर आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। डेली शाम 8 बजे जो है वो आपके अदर सब्जेक्ट की भी प्रैक्टिस क्लास विजय सर द्वारा लगाई जाती है। सो उसको भी आप ज़रूर देखिए, जिसमें आपको जो है वो हिंदी करवाई जाएगी, साथ में जीके जो है वो दो टाइप का रहेगा, एचपी जीके रहेगा, साथ में आपका इंडिया का स्टैटिक जीके रहेगा, करंट अफेयर रहेगा और जनरल साइंस की आपकी क्लास रहेगी। टोटल 50 क्वेश्चन जो हैं वहां पे डेली शाम 8 बजे आपकी प्रैक्टिस क्लास लगाई जाती है, उसको भी आप जरूर देखें। सो आज फर्स्ट क्लास रहेगी Reasoning की, स्टार्ट करते हैं। I hope आपको क्लास जो है वो अच्छी लगे, प्रैक्टिस आप डेली कीजिए हमारे साथ। सो स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। देखिए पहला क्वेश्चन दिया गया है, उस विकल्प का चयन कीजिए जो तीसरे शब्द से उसी प्रकार संबंधित है जैसा कि पहला शब्द दूसरे से है, यानी कि एनालॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन दिया गया है। देखिए ये क्वेश्चन मैथ में भी आपसे जो है वो पूछा जाता है। देखिए आपने देखा होगा दो और चार, फिर रेशियो प्रोपोर्शन के चैप्टर का कई बार ये क्वेश्चन जो है वो निकल कर आता है। तो ये रिलेशन क्या बताता है कि जो रिलेशन आपका इसके साथ है वही रिलेशन आपको जो है वो इस नेक्स्ट नंबर के साथ लगाना है। देखिए दो का डबल कितना, चार, तो तीन का डबल कितना, छह। यहाँ पे एक फिनोमिना ये लगा, या फिर ये भी लग सकता है दो का स्क्वायर कितना, चार, तो तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, नौ। तो डिपेंड करता है बेसिकली ऑप्शन के ऊपर। वैसे ही ये क्वेश्चन Reasoning की फॉर्म में भी आपसे पूछा जाता है। देखिए लोहे को बोला गया है एफ ई, यानी कि साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन ये डाला गया है। लोहे का यानी कि आयरन का सिंबल जो है वो क्या होता है, वो होता है एफ ई। पीरियोडिक टेबल में एफ ई इसका सिंबल है। वैसे ही चांदी के सिंबल को क्या कहा जाता है, ए जी कहा जाता है। इसलिए राइट आंसर जो है वो आपका ऑप्शन नंबर सी इसका रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल्दी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, क्या इसका राइट आंसर रहेगा। निम्नलिखित में से कौन सा नीचे दिए गए संबंध को जो है वो पूरी तरह से दर्शाता है, ये आपको बताना है कौन सा इसका राइट आंसर रहेगा। कोड आपके पास दिया गया है रैट, और आर ए टी को जो है क्या बताया गया है, इसको बताया गया है एस डी वाई। यही रिलेशन आपको बी ए डी में भी बताना है। जल्दी से क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, आंसर शेयर कीजिए। तो इसका सही आंसर आप किस तरीके से निकालेंगे, देखिए आर से अगर मैं तीन आगे जाता हूं, आर से अगर मैं सॉरी तीन ए से मैं मेरे को तीन आगे जाना पड़ेगा, जस्ट सेकेंड। हाँ, अगर आर से मैं एक आगे जाता हूं तो आर एस, ठीक है, एस तो आ गया प्लस वन पे, ए के आगे बी सी डी, मेरे को कितना आगे जाना पड़ा, तीन आगे जाना पड़ा। और टी से आप आगे जाइए, टी से आप कितना आगे जाएँगे, T U V W X Y, यानी कि आप काउंट कर सकते हैं फिंगर्स के ऊपर पांच आप आगे जाएँगे, यानी कि पहले में एक आगे गए, दूसरे में तीन, तीसरे में पांच। बी से आप एक आगे जाइए, क्या आंसर आएगा, सी। अब सी वाला ऑप्शन देखिए कौन सा है, एक ही ऑप्शन है, इसलिए फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर रहेगा। बाकी आप सॉल्व कर सकते हैं। ए से आपको कितना जाना है, तीन आगे जाना है तो आएगा डी, और डी से आप कितना आगे जाएँगे, पांच आगे जाएँगे। ऊपर वाला पैटर्न ही आपको फॉलो करना है। डी से आप जैसे ही पांच आगे जाएँगे आपका अल्फाबेट आ जाएगा आई, तो C D I option number A इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से सॉल्व कीजिए। आपको पेन का कोड दिया गया है, पी ई एन का कोड क्या है, पी ई एन पेन का कोड दिया गया है सात पांच पांच। किस तरीके से आपका ये कोड बनेगा, आप ट्राई कीजिए इस क्वेश्चन को।
कौन सा इसका सही आंसर रहेगा? पेन का कोड दिया गया है पी ई एन का सात पांच पांच। देखिए ई तो आता है पांचवें नंबर पे, अब पी जो है वो तो पांचवें पे नहीं आता, वो आता है सोलहवें नंबर पे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया, मैं इसको यहाँ पे लिख देता हूँ दोबारा से। मैंने लिखा पी ई एन, इसका कोड दिया है सात पांच पांच। पी आता है सोलह नंबर पे, ई आता है पांचवें नंबर पे, और एन कौन से नंबर पे आता है? एन आता है चौदह नंबर पे, एम तेरह और एन पे चौदह आता है, ठीक है। जैसे ए फर्स्ट पे, बी सेकंड पे, सी थर्ड पे, वैसे काउंटिंग की तो मैंने क्या किया, इन दोनों को ऐड कर दिया, छह और एक कितने, सात बन गया, पांच का पांच लिख दिया, चार एक कितने, पांच। देखिए कोड बन रहा है, पैटर्न बन गया। तो वैसे ही एफ ओ जी का आप कोड निकाल सकते हैं। एफ कौन से नंबर पे आता है? एफ आता है हमारे पास छठवें नंबर पे। ओ कौन से नंबर पे? ओ आता है पंद्रह पे। इजोटी आपको कोड पता होना चाहिए, ई जे ओ टी वाई, ठीक है। ये पांच दस पंद्रह बीस पच्चीस पे आते हैं। उसके बाद जी, जी सेवन, जी सम्मेलन जैसे हम बोलते हैं जी सेवन, तो ये सात पे आएगा। छः एज इट इज, पांच और एक छः और लास्ट का सात, छः छः सात, छः छः सात। ऑप्शन नंबर कौन सा रहेगा? डी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे दिए गए संबंधित जोड़े के आधार पर अनुपस्थित शब्द को चुनिए। देखिए यहाँ पे ये दो चीजें जो है इनमें कोई रिलेशन आपको बताना है। देखिए ये एक गुच्छा दिया, अब ये पिक्चर की फॉर्म में क्वेश्चन है, जरूरी नहीं है कि आपको क्वेश्चन इजी ही पूछा जाए, कई बार क्वेश्चन आपको टफ लेवल में भी पूछा जा सकता है। ये जो है क्या दिख रहा है आपको, देखिए गुच्छे में है, ये क्या है, एक अंगूर है। क्या है, एक अंगूर है। और अंगूरों के गुच्छे को क्या कहा जाता है इंग्लिश में, वंच कहा जाता है, बंच। ध्यान दीजिए, ठीक है, इंग्लिश के गुच्छ, सॉरी अंगूर के गुच्छे को क्या कहते हैं, बंच कहते हैं। जैसे कि चाबियों का गुच्छा होता है, ठीक है, इकट्ठी कोई चीज रखी गई, जो भी एक इकट्ठी फॉर्म में चीज रखी जाती है, नाउन में आपको बताया जाता है इंग्लिश में। तो अंगूर का जो है वो गुच्छा है, अंगूर के गुच्छे को क्या कहा जाता है, बंच ऑफ ग्रेप्स, ठीक है जी। तो वैसे ही यहाँ पे आपको क्या दिख रही है, ये भेड़ें दिख रही हैं। तो भेड़ों के उस समूह को, उस गुच्छे को जहाँ पे काफी ज्यादा भेड़ें होती हैं उसको कहा जाता है फ्लॉक। तो F L O C K, F L O C K. देखिए इंग्लिश का भी रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें जी के, साइंस, रीजनिंग, मैथ सारे ही सारे आपके टॉपिक जो हैं वो कवर करवाए जाते हैं, लेकिन एक नए तरीके से। और रीजनिंग सबसे आसान सब्जेक्ट है, बस रीजनिंग का मेन काम क्या है, अंडरस्टैंडिंग, आपका दिमाग आप किस तरीके से यूज करते हैं। क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मल्टीपल आंसर बनते हैं, लेकिन उन आंसर्स में से आपको किसको फर्स्ट पोजीशन पे रखना है वो डिपेंड करता है आपके माइंड के ऊपर, ठीक है। तो देखिए ऑप्शन नंबर सी इसका क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए लेजेंड का कोड दिया गया है 125, 75, 144, तो आपको ट्रेंड का कोड बताना है। तो देखिए इसको ट्राई करते हैं। सबसे पहले आप इसको काउंट कीजिए, 1 2 3 4 5 6 दिए, 1 2 3 4 5 6 7 8, कहीं ना कहीं पे तो गड़बड़ी है। L E G E N D, legend का कोड क्या दिया गया है, आ, मैं इसको 12 लिख सकता हूँ, हाँ, इसी तरीके से होगा। ये, ये 5 है, उसके बाद जी 7, ई 5 पे, एन आता है 14 पे और डी आता है 4 पे। तो यानी कि इसकी पोजीशन लिखी गई है, इसकी क्या लिखी गई है, पोजीशन लिखी गई है। तो आपको ट्रेंड का कोड बताना है, टी आर ई एन डी। तो टी कौन से नंबर पे आता है, टी ट्वेंटी, आपने मैथ सुना होगा है ना, टी ट्वेंटी। तो टी कौन से नंबर पे आ गया, 20वें नंबर पे आ गया, ठीक है। आर कौन से नंबर पे आता है, आर आता है 18 पे, ई पांचवें पे, एन आता है चौदहवें नंबर पे और डी आता है 4 पे। 20 18 5, देखिए 20 18 5 कौन सा ऑप्शन बन रहा है, ऑप्शन नंबर डी जो है वो इसका क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। तो यहाँ तक आप प्रैक्टिस इस तरीके से कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स क्वेश्चन रहेगा, हेल्थ केयर इज वेल्थ, इसका कोड दिया गया है 1372, 1372। उसके बाद है health needs care 417, he needs wealth, इसका कोड है 463। तो आपको बताना है ही इज वेल्थ का कोड क्या होगा। तो ये क्वेश्चन जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है और कई बार बच्चों को जो है ये चीज समझ में नहीं आती, तो मैं इसको पूरा ही एक बार सॉल्व करके जो है वो बता देता हूँ किस तरीके से आप इसको कॉल, अ, लिखेंगे। मैंने लिखा हेल्थ केयर इज वेल्थ, इसका कोड दिया गया है 1372। उसके बाद है हेल्थ, हेल्थ के बाद है नीड केयर, इसका कोड है 417। आपको भी इसी तरीके से लिखना है, ये क्वेश्चन तभी आपका हो पाएगा, या फिर जिसको इसकी प्रैक्टिस है वो डायरेक्ट क्वेश्चन से भी कर सकता है, उसको इस तरीके से लिखने की जरूरत नहीं है। ये लिखा मैंने ही नीड्स वेल्थ, इसका कोड है 463। और आपको क्या बताना है, आपको बताना है ही इज वेल्थ, ये आपको बताना है। देखिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, ही का कोड पता करेंगे। अब देखिए ही जो है वो कौन सी लाइन में है, ही आपका दिया गया है कौन सी लाइन में, ही आपका एक यहाँ पर दिया गया है, यानी कि ही का कोड यहाँ से आएगा, फोर सिक्स थ्री से आएगा, ठीक है। यहाँ पे आपका वेल्थ भी दिया गया है, तो वेल्थ देखिए पहले आप वेल्थ का कोड पता कर सकते हैं। एक वेल्थ यहाँ पे दिया गया है, एक वेल्थ आपका यहाँ पे दिया गया है। तो वेल्थ यानी कि ऐसा नंबर जो पहले और तीसरे, ये आ गया एक, ये आ गया दो और ये आ गया तीन, पहले और तीसरे सेंटेंस में हो तो कौन सा नंबर कॉमन है, कौन सा नंबर जो है वो कॉमन है, वेल्थ, वेल्थ। देखिए कौन सा नंबर कॉमन है, फोर थ्री सिक्स। तो देखिए थ्री जो है वो यहाँ पर भी है, थ्री यहाँ पर भी है, इसका मतलब वेल्थ का कोड कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। अब नीड देखिए यहाँ पर नीड है, यहाँ पर भी नीड है, दोनों में कॉमन होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर भी फोर, यहाँ पर भी फोर, तो इसका मतलब नीड का कोड कितना आ गया, फोर, ठीक है। तो बचा क्या, बचा फिर ही, तो इसका मतलब तीन भी हमारा चला गया, चार भी चला गया, तो ही का कोड कितना हो जाएगा, ही का कोड हो जाएगा छह, ठीक है। छह से स्टार्टिंग होगी और छह से स्टार्टिंग किसकी है, सिर्फ ऑप्शन नंबर सी की है। इज का कोड आपको बताना है, तो इज का आप कोड कैसे निकालेंगे, तो हेल्थ और केयर जो फर्स्ट सेंटेंस है वहां से आपका इज निकलेगा। तो आप क्या कीजिए, हेल्थ को हटा दीजिए, हेल्थ और केयर यहां पर है, हेल्थ और केयर यहां पर भी है, यानी कि ऐसा कोई, सॉरी यहाँ पे कोड दिया गया था वन थ्री सेवन टू और फोर वन सेवन, ठीक है। हेल्थ केयर ऐसा कोई नंबर जो यहाँ पे दोनों में कॉमन हो, तो देखिए वन सेवन वन और सेवन, ठीक है। फोर तो पहले ही कट हो गया था, ठीक है। अब ऊपर तीन हमारा पहले चला गया था, तो इज का कोड क्या बचेगा, फिर टू बचेगा, तो आंसर क्या आ जाएगा, six two three, six two three, wealth wealth wealth, six two three, six two three वाला कौन सा ऑप्शन है, नहीं सिक्स टू थ्री वाला तो कोई ऑप्शन ही नहीं है हमारे पास। हाँ देखिए अब इस क्वेश्चन में भी जो लॉजिक है वो किस तरीके से लगाया गया, ही का कोड आ गया छः, दो का कोड आ गया तीन और वेल्थ का कोड आ गया, सॉरी, ही इज वेल्थ, सिक्स टू थ्री हमारे पास आंसर आया। अब देखिए सिक्स टू हम क्या करेंगे, जल्दबाजी में इसी को टिक कर देंगे, ठीक है। ही इज को हमने देखा कि सिक्स और टू आ रहा है और हमने इसको टिक कर दिया, तो ये तो गलत हो गया। ऐसा आप कोड बताइए जहां पे छह दो तीन है, तो छह दो तीन कहाँ पे है, देखिए ये ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर रहेगा। अगर ऑप्शन सी में लास्ट में तीन होता तब ये आपका आंसर रहना था, नहीं तो ये हमारा आंसर क्या है, गलत है। तो कई बार इस तरीके से भी क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है। यहाँ पे देखिए इस अंकों को क्या कर दिया गया है, शफल कर दिया गया है, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवंथ रहेगा।
आंसर दीजिए। नीचे दिए गए चार विकल्पों में से किसी विशेष तरीके से जो है आपको एक विषम संख्या पहचाननी है, यानी कि भिन्न, बेमेल हम जिसको बोलते हैं बेमेल, यानी कि आपको यहाँ पे ओड वन आउट जो है वो चेक करना है जो सबसे अलग है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन सब में से अलग कौन सा। देखिए चेक कैसे करते हैं, एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं। मैंने लिखा यहाँ पे आम, उसके बाद मैंने लिखा यहाँ पे संतरा, फिर मैंने लिखा गुलाब और यहाँ पे मैंने लिखा केला। ठीक है, चार ऑप्शन मैंने लिखे थे। इन चारों में से अलग कौन सा होगा? देखिए देखने से ही पता चल रहा है कि गुलाब जो है वो क्या है, अलग है। क्यों? आम, संतरा और केला ये जो है ये क्या है, एक फल, फल प्रजाति के हैं, और गुलाब जो है वो किसकी प्रजाति का है, फूल प्रजाति का। तो उसी तरीके से आपको जो पहले चार ऑप्शन दिए गए हैं, दिल, हाथ, आंखें और नाक, इन चारों में से कोई अलग आपको ढूंढना है तो हमारे शरीर के, लेकिन देखिए यहाँ पे जो अलग होगा वो होगा दिल। क्यों? क्योंकि आंखें, नाक और हाथ हम देख सकते हैं, ये हमारे बाहरी हिस्से हैं, हमारे जो शरीर है, हमारी जो बॉडी है उसके क्या है, बाहरी अंग हैं। लेकिन दिल जो है वो एक ऑर्गन है, वो अंदर है, हमारे शरीर के अंदर है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए फिर से आपको, सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा कनेक्शन इशू हुआ है। हाँ, यहाँ पे आपको क्या करना है, फिर से विषम का पता करना है, यानी कि इन चार ऑप्शन में से, ये जो चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं ए बी सी डी, इन चारों में से आपको क्या करना है, कोई अलग ढूंढना है। देखिए ये जो है वो नीचे की तरफ जा रहा है, ये इस तरफ, ये इस तरफ, ये इस तरफ, ठीक है। तो आप चेक कीजिए, देखिए अगर मैं ऑप्शन ए को चेक करूं तो ये इस तरीके से है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं ऑप्शन बी को चेक करूं तो ये कुछ इस तरीके से है, ठीक है। ऑप्शन सी को देखूं तो ये कुछ इस तरीके से है, ठीक है। लेकिन अगर ऑप्शन डी को देखूं तो ये डायरेक्शन क्या है, उल्टी है, यानी कि बाकी सारी चीजें ऑप्शन ए, बी और सी ये जो है घड़ी की दिशा में जा रहे हैं, किस दिशा में, क्लॉकवाइज जा रहे हैं। लेकिन ऑप्शन डी जो रहेगा, ये वाला जो हमारा है, ये किस दिशा में जा रहा है, डी, डी वाली इमेज जो है ये किस दिशा में जा रही है, ये जा रही है एंटी क्लॉकवाइज, इसलिए ये सबसे अलग होगा। अब कौन से ऑप्शन में डी दिया, तो ऑप्शन नंबर जो बी है ये इसका क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहां पर भी आपको अलग ढूंढना है, साइंस से रिलेटेड ये क्वेश्चन डाला गया है आपका।
देखिए इनमें से आपको कोई अलग बताना है। अगर मैं फर्स्ट ऑप्शन की बात करूं तो जो पहला ऑप्शन है वो एक कॉइल का सिंबल है। अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं तो आपको पता होगा कि कॉइल को हम इस तरीके से शो करते हैं। ऑप्शन नंबर बी जो है वो एक रेजिस्टेंस का क्या है, एक सिंबल है। ऑप्शन सी जो है वो एक सेल का सिंबल है। ऑप्शन सॉरी सेल नहीं, कैपेसिटर, कैपेसिटर का सिंबल है ये, ठीक है। क्योंकि अगर सेल के सिंबल की बात करूं तो सेल का सिंबल कुछ ऐसा होता है, एक बड़ा होता है एक छोटा होता है, जिसमें प्लस माइनस का सिंबल दिया होता है। ये दोनों बराबर हैं, अगर ऊपर से चेक करूं तो दोनों बराबर हैं। ये कैपेसिटर का सिंबल है, लेकिन ये जो स्टार है ये किसी भी चीज का सिंबल नहीं होता है। ये एक सिंपल आकृति आपके पास जो है वो दी गई है, क्योंकि जो पहले तीन है वो आपके इलेक्ट्रिक सर्किट में यूज होने वाले इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट है, उनके सिंबल दिए गए हैं, इसलिए जो डी वाली इमेज है सबसे अलग है। और डी वाला ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेंथ है, नंबर सीरीज से रिलेटेड क्वेश्चन रहेगा। थोड़े थोड़े अब टफ क्वेश्चन भी आपको डाल डालने की मैं ट्राई करूंगा यहाँ पे, क्योंकि हिमाचल पुलिस का एग्जाम जो है वो कहीं ना कहीं पे अब डे बाय डे जो है वो लेवल, अगर मैं 2017 के बाद की अगर बात करूं, जितने भी अभी तीन या चार एग्जाम कंडक्ट करवाए गए हैं हिमाचल पुलिस के द्वारा, चाहे वो एग्जाम कैंसिल होने के बाद करवाए गए हों, उनका लेवल जो है वो आपका कहीं ना कहीं पे क्या कर दिया गया है, हार्ड कर दिया गया है। तो उसी तरीके का ये भी क्वेश्चन है, इसको आप सॉल्व कीजिए। देखिए छः, उसके बाद है पच्चीस, उसके बाद है बासठ, फिर एक सौ तेईस, उसके बाद है दो सौ चौदह। देखिए पैटर्न क्या बन सकता है, पच्चीस जो है वो कहीं ना कहीं पे एक स्क्वायर की टर्म बन रही है, पच्चीस स्क्वायर की टर्म बन रही है, बाकी और कोई स्क्वायर, हाँ स्क्वायर के आसपास तो है, ये चौंसठ के आसपास है, ये एक सौ पच्चीस के आसपास है, तो ये तो बन रहा है क्यूब। दो सौ चौदह जो है वो छः के क्यूब के आसपास बन रहा है, ठीक है। हाँ क्यूब का फिनोमिना तो लग सकता है। अब क्यूब का फिनोमिना लगेगा कैसे, चौंसठ जो होता है वो किसका होता है, चार का क्यूब चौंसठ, और चौंसठ में से दो चले गए बासठ। पांच का क्यूब, पांच का क्यूब एक सौ पच्चीस, दो चले गए, हाँ पैटर्न बन रहा है। तो ये आएगा तीन का क्यूब, तीन का क्यूब कितना, सत्ताईस, सत्ताईस में से दो चले गए पच्चीस, ये आएगा दो का क्यूब आठ, आठ में से दो चले गए छः, हाँ ये पांच का क्यूब है, ये आएगा छः का क्यूब दो सौ सोलह, दो सौ सोलह में से दो चले गए, तो अगला आएगा सात का क्यूब माइनस के दो, तो सात का क्यूब कितना होता है, सात का क्यूब होता है तीन सौ तरतालीस, तीन सौ तरतालीस में से दो चले जाएंगे तो तीन सौ इकतालीस, three forty one, option number A इसका राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। तो यहां तक दस क्वेश्चन हमारे हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर इलेवन है।
इसको सॉल्व कीजिए आप। यहाँ पे एक आकृति दी गई है, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगाया गया है। पहली और सेकंड को आप सॉल्व कीजिए और थोड़ा सा वहाँ से आप गाइडलाइन लेके आप इस थर्ड पिक्चर में क्वेश्चन मार्क को ढूंढिए, क्या इसका राइट आंसर रहेगा। देखिए अगर मैं पहले इस फर्स्ट इमेज की बात करूँ, ए वाली इमेज जो है, तो इसमें आठ एक पाँच दिया गया है और तीन छः चार दिया गया है और बीच में दिया गया है पाँच सौ इक्यावन। तो मैं किसी भी तरीके से इसको सॉल्व कर सकता हूँ। जैसे कि ऊपर है आठ एक पाँच आठ सौ पंद्रह और नीचे है तीन छः चार। अगर मैं दोनों को माइनस करता हूँ, अगर मैं आठ सौ पंद्रह में से थ्री सिक्स फोर को माइनस करता हूँ तो मेरे पास बनता है पाँच, सॉरी एक पाँच और चार। पाँच में से चार गए एक, ग्यारह में से छः गए पाँच, सात में से तीन गए चार सौ इक्यावन। तो चार सौ इक्यावन को उन्होंने कितना लिख दिया, पाँच सौ इक्यावन लिख दिया। अब अगले में भी यही पैटर्न लगना चाहिए। अब पाँच चार तीन, पाँच चार तीन में से अगर मैं सात आठ नौ कम करता हूँ तो ये तो माइनस में आएगा, लेकिन जब मैं मतलब बड़ी संख्या से भी अगर मैं माइनस करता हूँ सेवन एट नाइन में से फाइव फोर थ्री को, तो मेरे पास टू फोर्टी सिक्स बनता है। अब टू फोर्टी सिक्स है तो मैं इसको थ्री फोर्टी सिक्स लिखना चाहिए था, तब ये पैटर्न मेरा वेरीफाई होता। तो ऐसा तो है नहीं, तो मेरे को कोई नया पैटर्न लगाना पड़ेगा। ए इमेज में मैं क्या करता हूँ, आठ में से तीन कम कर दिए, आठ में से अगर मैं तीन कम कर देता हूं तो मेरे पास आ जाएगा पांच। हाँ ठीक है, पांच आ गया। फिर बड़ी रकम छह में से मैं एक कम कर देता हूं तो फिर से पांच, फिर बड़ी रकम पांच में से चार कम कर दिए तो एक। हाँ ये पैटर्न मेरा बन रहा है। सात में से पांच गए दो, आठ में से चार गए चार, नौ में से तीन गए छह। हाँ ये पैटर्न बन रहा है। आठ में से दो गए ये आ जाएगा चार, छह में से चार गए बचे दो, तीन में से एक गया फिर से बचे दो, चार सौ बाईस, नहीं सॉरी चार सौ बाईस, चार सौ बाईस कैसे आएगा? हाँ सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पे चार सौ बाईस नहीं, आठ में से दो गए तो बचे कितने, छह, तो छह सौ बाईस आएगा। हाँ ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। हाँ option B is the right answer. Next question है ब्लड रिलेशन से, निकिता की मां के भाई का बेटा सुरेश है, सुरेश का निकिता से क्या संबंध है? क्वेश्चन बनाइए आप, क्वेश्चन बनाइए, इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, क्या इसका राइट आंसर रहेगा। निकिता की मां, देखिए यहाँ पे आ गई निकिता, इसकी माँ, इसकी मम्मी आ गई। अब मम्मी है इसलिए नेगेटिव साइन लगाए, लगा, लगाएँगे हम, क्योंकि ब्लड रिलेशन में प्लस माइनस से हमें डिनोट करना होता है। अगर आपको ब्लड रिलेशन नहीं पता है कि किस तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, वहाँ से आप उस वीडियो को जो है वो ज़रूर आप देख सकते हैं। वहाँ से एक पूरा चैप्टर मैंने हिमाचल पुलिस एग्जाम के लिए ही दो हज़ार उन्नीस बीस का जो एग्जाम था उसमें मैंने कंप्लीट बिल्कुल डिटेल के साथ मैंने फुल चैप्टर आपको करवाए हैं। उसका मैं लिंक डाल देता हूँ नीचे, वहाँ से आप उसको ज़रूर देख सकते हैं। देखिए निकिता की माँ के भाई का बेटा सुरेश है। अब माँ की नेगेटिव में इसका भाई आ गया, ये भाई बहन है, ये प्लस में आएगा क्योंकि मेल है। उसका जो बेटा है उसका नाम क्या है, सुरेश है, सुरेश है, बेटा इसलिए प्लस लगेगा। अब यहाँ पे निकिता बताई गई थी, तो निकिता जो है वो प्लस भी हो सकती है माइनस भी हो सकती है। ब्लड रिलेशन एक ऐसा रीजनिंग का चैप्टर, जब तक आपको मेल फीमेल की बात ना बताई जाए आप क्वेश्चन पे कभी भरोसा ना करें। जैसे मैंने बोल दिया कि <clears throat> उसका नाम क्या है, तन, तनु है, ठीक है, उसका नाम क्या है, तनु है, ठीक है। तो तनु मेल का फीमेल दोनों का नाम होता है, लेकिन जब तक ये ना बताया जाए कि तनु जो है वो बेटी है या बेटा है, तब तक आप अपनी मर्जी से उसको प्लस या माइनस ना लें, ठीक है। तो अब आपको बोला है सुरेश का निकिता से क्या संबंध है, निकिता, निकिता इसको क्या बोलेगी? वैसे तो जैसे कि ये निकिता, निकिता की मम्मी उसके भाई यानी कि निकिता के मामा का लड़का है, तो मामा के लड़के को क्या कह, क्या कहते हैं, ममेरा भाई कहते हैं। अगर यहाँ पे ऑप्शन एक भाई का भी दिया होता और एक ममेरा भाई दिया होता तो यहाँ पे आंसर क्या आना था, ममेरा भाई आना था। भाई सिर्फ और सिर्फ कब लगाना है आपने ब्लड रिलेशन के चैप्टर में, जब किसकी बात की जाए, सगे की बात की जाए। किसकी बात की जाए, सगे भाई बहन की जब बात की जाती तब भाई बहन का रिश्ता आता है। लेकिन चाचा का लड़का, मामा का लड़का, तो चचेरा भाई या फिर ममेरा भाई का रिलेशन लगता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, और थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन ये हमारे इस क्वेश्चन के ऊपर आधारित रहेंगे। ये एक वेन डायग्राम की फॉर्म में मैंने क्वेश्चन डाला है। अब नेक्स्ट क्लासेस जो रहेंगी उसमें मैं पजल, सिटिंग अरेंजमेंट जैसे चैप्टर्स को भी डेली जो है वो मैं कवर करूंगा। और आप कमेंट कर सकते हैं कि डेली आपकी प्रैक्टिस सेट लगाया जाए या एक कंप्लीट चैप्टर को जो है वो सॉल्व करवाया जाए, तो वो भी आप हमें थोड़ा सा सुजेस्ट कर सकते हैं। देखिए साठ छात्रों की एक कक्षा में जो बच्चे हैं उनसे रिलेटेड यहाँ पे कुछ चीज़ें जो है वो बताई गई, कुछ जानकारी बताई गई है कि टोटल बच्चे कितने हैं, 60 हैं, ठीक है जी। 42 जो है वो गणित पसंद करते हैं, उनको जो है वो मैथ सही लगता है। 32 जो है वो अंग्रेजी पसंद करते हैं, उनको क्या है, इंग्लिश समझ आती है। 12 बच्चे ऐसे हैं ना तो उनको गणित और ना ही इंग्लिश पसंद है। टोटल कितने हैं, 60 बच्चे हैं। 60 में से 42 को तो मैथ अच्छा लगता है, 32 को जो है वो इंग्लिश अच्छी लगती है। तो आप ऐसा ना सोचिए कि 42 और 32 तो ज़्यादा हो गए, टोटल तो 60 बताए गए हैं। तो ये थोड़ा सा मैथ का ही एक ऐसा फिनोमिना है जहाँ से हम इन चीज़ों को कवर करते हैं, ठीक है। 12 ऐसे बच्चे हैं जिनको ना तो मैथ पसंद है ना तो इंग्लिश पसंद है। <clears throat> हाँ, ये लाइन थोड़ी सी रिपीट हो गई, ना इंग्लिश और मैथ पसंद करने वाले 12 हैं, टोटल जो है वो 60 हैं। और वह छात्र जो गणित, अंग्रेजी या दोनों को पसंद करते हैं वो कितने हैं, 48 हैं। वो कितने हैं, 48 हैं। तो देखिए एक डायग्राम बनाएँगे और ये पहला क्वेश्चन हमें सॉल्व करने के लिए दिया गया कितने छात्रों को दोनों गणित और अंग्रेजी पसंद हैं, तो वो चीज़ भी हमें कैलकुलेट करनी पड़ेगी। आप यहाँ से डायरेक्ट ऐड मत कीजिएगा, ठीक है। देखिए मैंने यहाँ पे बनाया एक सर्कल, दूसरा सर्कल मैंने एक और बनाया, ठीक है। ये मैंने बनाया किसके लिए, मैथ के लिए। ये मैंने बनाया किसके लिए, इंग्लिश के लिए। अब यहाँ पे देखिए एक लाइन में बताया गया है वह छात्र जो गणित या अंग्रेजी या फिर दोनों को पसंद करते हैं, यानी कि ऐसे स्टूडेंट कितने हैं जो दोनों सब्जेक्ट को क्या करते हैं, पसंद करते हैं। यानी कि इन सबको ऐड करके मैथ वाले बच्चे यहाँ पे आएँगे, इंग्लिश वाले बच्चे यहाँ पे आएँगे, और ये जो खाली वाला पोर्शन है यहाँ पे ऐसे बच्चे आएँगे जिनको मैथ भी पसंद है, इंग्लिश भी पसंद है, जिनको मैथ भी पसंद है और इंग्लिश भी पसंद है। और ये इन सबको मिला के टोटल बच्चे कितने होने चाहिए, 48 बच्चे जो हैं वो होने चाहिए। तो यहीं से हम इसको कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन आप सॉल्व कीजिए साथ साथ में, मैं आपको इसको करवा देता हूं। तो यहां पर देखिए हमें बताया गया कि 42 जो छात्र हैं वो उनको मैथ पसंद है, ठीक है। यहाँ पे मैंने मैथ को भर दिया 42 और 32 ऐसे हैं जिनको इंग्लिश पसंद है, लेकिन इन सबको मिलाने पर हमारे पास 48 आना चाहिए। अब देखिए ऐसे छात्र हैं जो गणित या इंग्लिश दोनों को पसंद करते हैं, वो कितने हैं, वो कितने हैं, वो है 48। तो हम चेक कैसे करेंगे, देखिए मैंने बोला कि क्वेश्चन में बताया गया कि 42 को मैथ पसंद है, 32 को इंग्लिश पसंद है, और ऐसे छात्र हैं जिनको वो दोनों पसंद है, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे उनको कम कर लूंगा 48। ये आपका बेसिक फिनोमिना रहता है। तो 42 और 32 कितने हो जाएंगे, अ, 7 और, अ, 4, 7 4 आगे माइनस के 48 आगे, यानी कि 26 बच्चे ऐसे हैं जिनको दोनों पसंद है, इसलिए 26 कहाँ लिखा जाएगा, यहाँ लिखा जाएगा, ठीक है। अब इस सर्कल में टोटल जो बच्चे हैं, देखिए मैथ वाले कितने होने चाहिए, 42 होने चाहिए, ये वाली चीज होनी चाहिए। अब 26 तो मैथ के आगे, तो बचे कितने, तो आप इसको कम कर दीजिए, 26 में से 42 चले गए, तो यहाँ पे आपके पास जो छात्र बचेंगे टोटल वो बचेंगे 16। 16 और 26 कितने, 42 हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे इंग्लिश वालों को भी आप क्या कीजिए, 26 जो है वो आप कम कर दीजिए, क्योंकि टोटल इंग्लिश के 32 छात्र बनने चाहिए, 26 तो पहले ही अंदर आ गए, तो 32 चला गया, 26 और कितने जो हैं वो आपके 32 होंगे, तो 26 और 6 जो हैं वो आगे 32। अब 16, 26 और 6 ये आपके टोटल कितने बन जाते हैं, 6 त्या अठारह, 8, 2 और 1 3 और 1 4, हाँ देखिए हो गया 48 बन। इतनी सी बात थी, आपने इस डायग्राम को बनाना था। अब जो भी क्वेश्चन इस डायग्राम के होंगे अब वो आप पूछ सकते हैं। देखिए आंसर क्या बनेगा, 16 बच्चे ऐसे हैं जिनको सिर्फ मैथ पसंद है, 16 बच्चे ऐसे हैं, बाकी मैं इसको हटा देता हूं यहां से, ये जो भी खिचड़ी पक गई है यहां से मैंने उसको हटा देता हूं, ठीक है, इसको मैं हटा देता हूं थोड़ा सा, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन में क्या बोला गया था कि 16 बच्चे ऐसे हैं, क्वेश्चन में हमें बोला गया, यहां से हमने क्या निकाला कि 16 बच्चे ऐसे हैं जिनको सिर्फ मैथ पसंद है, 6 बच्चे ऐसे हैं जिनको सिर्फ इंग्लिश पसंद है, ठीक है, और 12 बच्चे ऐसे हैं जिनको ना तो इंग्लिश पसंद है ना तो मैथ पसंद है, और 26 बच्चे ऐसे निकल के आए जिनको मैथ भी पसंद है और इंग्लिश भी पसंद है, ठीक है। तो देखिए पहले क्वेश्चन में बोला कितने छात्रों को दोनों गणित और इंग्लिश पसंद है, तो देखिए ये जो बीच वाला हिस्सा होता है ये दोनों के लिए होता है, तो 26 ऐसे बच्चे हैं, तो ऑप्शन नंबर बी इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न क्या है, कितने छात्रों को वास्तव में एक ही विषय पसंद है, कितने ऐसे बच्चे हैं जिनको सिर्फ एक ही विषय पसंद है। देखिए 16 बच्चे ऐसे हैं जिनको सिर्फ मैथ पसंद है और 6 बच्चे ऐसे हैं जिनको सिर्फ इंग्लिश पसंद है। हमें क्वेश्चन में यही बोला सिर्फ एक ही विषय, सिर्फ एक ही विषय, 16 को सिर्फ मैथ पसंद है, एक ही विषय पसंद है, और 6 को भी एक ही विषय पसंद है, वो है इंग्लिश। 6 और 6 कितने हो गए, 16 और 6 कितने हो जाएंगे हमारे बाईस हो गए। तो बाईस जो है वो इसका राइट आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। बस इसी तरीके से अगला क्वेश्चन भी हम कर सकते हैं। वे छात्र जो केवल गणित पसंद करते हैं उनकी संख्या कक्षा में छात्रों की कुल संख्या का कितना प्रतिशत है? देखिए गणित जो पसंद करते हैं वो कितने छात्र हैं? सिर्फ सोलह छात्र हैं, ठीक है, कितने हैं? सोलह। इनकी प्रतिशत निकालनी है कहां से? कुल संख्या के। तो कुल संख्या है कितने? वो है आपके साठ। यहां से आप गलती ना करें कि अड़तालीस टोटल छात्र हो रहे हैं, अड़तालीस ऐसे हैं जिनको कोई ना कोई सब्जेक्ट पढ़ना पसंद है जिनको, लेकिन बारह ऐसे हैं जो कि कुछ भी नहीं पढ़ना चाहते, ना उनको इंग्लिश पसंद है ना उनको मैथ पसंद है। तो सोलह बटा साठ और प्रतिशत के लिए क्या करेंगे, गुणा सौ कर देंगे, ठीक है। यहां से आप कट कीजिए, जीरो से जीरो आपकी कट गई, तो और यहाँ पे आप दो से काट सकते हैं, दो से इसको काटेंगे तो आएगा तीन, दो से काटा तो आपके पास बन गया आठ, आठ को दस से करेंगे अस्सी बटा तीन, अस्सी बटा तीन को आप भाग दे दीजिए, आपके पास आ जाएगा तीन से, सॉरी एक मिनट, हाँ यहाँ पे अस्सी को मैंने भाग दे दिया किससे, तीन से, तीन दूने छः और दो और जीरो, फिर छः तिया अठारह, छब्बीस पॉइंट समथिंग बन रहा है। हाँ तो छब्बीस वाला ऑप्शन कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर रहेगा। इसी तरीके से आपसे पजल वाले क्वेश्चन भी जो है वो पूछे जाते हैं। आई होप आपको क्लास काफी अच्छी लगी, काफी अच्छा रिस्पॉन्स जो है वो आप सभी कर रहा। आप डेली प्रैक्टिस कीजिए, हिमाचल पुलिस एग्जाम के लिए बेस्ट टू बेस्ट क्वेश्चन जो है वो हम आपके लिए लेके आएंगे। डेली आपको क्लास देखने को मिलेगी और हर रोज शाम आठ बजे जो है वो आपको प्रैक्टिस क्लास जो है वो देखने को मिलती है। जीके, हिंदी, करंट अफेयर, हिमाचल जीके और इंडिया जीके के स्टैटिक क्वेश्चंस की विद डिटेल डिस्क्रिप्शन के साथ बाइलिंगुअल क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। साथ में ये क्लास हमारी यूट्यूब के ऊपर और एप्लीकेशन के ऊपर भी आपको देखने को मिलती है। मैं डेली आपके लिए जो है वो रीजनिंग के क्वेश्चन की एक क्लास जो है वो लेके आऊंगा। सो वीडियो को शेयर आप ज़रूर कर दीजिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फ्री नोट्स के लिए आप हमारी Vijaypath education app play store से डाउनलोड कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत।